चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे ताजा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
अब हम एक नया टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि हम आगे जा रहे हैं ऑप्शन के आगे, ठीक है। तो अभी हमने डेरिवेटिव पार्ट भी खत्म कर लिया, तो अब हम क्या सीख रहे हैं, अब हम सीखने वाले हैं Currency Market, ठीक है।
सर ऑप्शन इतना ही था।
इंट्रोडक्शन में इतना था, इसके लिए प्रॉपर एक कोर्स है जिसमें हम पढ़ेंगे option strategies. तो वो कब पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे हम सबसे लास्ट में, ठीक है।
सारा टेक्निकल और फंडामेंटल हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल, ठीक है। सो अब हम बात करते हैं Currency Market की। तो जब हम बात करते हैं Currency Market की तो हम बात करते हैं फिएट Currency Market की। फिएट करेंसीज कौन सी होती है? जिसे गवर्नमेंट लीगल टेंडर घोषित करती है, राइट। जैसे हर एक सरकार अपने देश में एक पर्टिकुलर करेंसी को लीगल टेंडर मानती है और उसी को हम फिएट करेंसी मानते हैं। अब दुनिया के अंदर 195 नेशंस हैं, बट सबकी अपनी कोई करेंसी, बहुत देशों की करेंसी अपनी खुद की नहीं है। वहाँ पे यूएस डॉलर चलता है, कई कंट्रीज में तो बिटकॉइन भी चलता है, बट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जिस मार्केट में हम काम करते हैं फिएट करेंसीज। एंड यहाँ पर 195 कंट्रीज में अगर मैं मान लूँ कि, अ, तकरीबन तकरीबन 150 कंट्रीज ऐसी हैं जिनमें अपनी करेंसी चलती है, तो वो 150 की 150 यहाँ पर ट्रेड नहीं होती। <clears throat> यहाँ पर ट्रेड होने वाली करेंसी जो है ना, दुनिया में सबसे ज्यादा जो करेंसी यूज होती है, जिनका एक्सेप्टेंस दुनिया में सबसे ज्यादा है, वो करेंसीज यहाँ पे ट्रेड होती है। और ये जो Currency Market है इसकी शुरुआत हुई थी <clears throat> 2008 अगस्त में, राइट। अब हमारे यहाँ पर जो करेंसी ट्रेड होती है ना, उनमें सबसे पहली जो करेंसी है वो है यूएसडी, दूसरी करेंसी है जापानीज येन, तीसरी जो करेंसी है वो है यूरो, और चौथी जो करेंसी है वो है पाउंड, ठीक है, स्टर्लिंग पाउंड। ये चौथी करेंसी है जो यहाँ पर ट्रेड की जाती है। अब ये सभी करेंसीज ना ट्रेड की जाती हैं आईएनआर के अगेंस्ट में, यानी इंडियन रुपीस, और ये आपस में भी ट्रेड की जाती हैं। इन्हें कहते हैं क्रॉस करेंसी। देखिए अगर यूएसडी जापानीज येन के साथ आप ट्रेड कर रहे हो तो ये क्रॉस करेंसी ट्रेड माना जाता है, ठीक है। तो ये आपस में भी ट्रेड की जाती हैं और आईएनआर के साथ भी ट्रेड की जाती हैं, ठीक है। इनको किसी के भी पेयर में आप ट्रेड कर सकते हो। तो जब दो करेंसीज को हम आपस में ट्रेड करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? करेंसी पेयर, करेंसी पेयर, है ना। तो करेंसी पेयर क्या होता है? दो करेंसी जब आपस में ट्रेड की जाती है तो उसको करेंसी पेयर कहा जाता है। अब ये जो करेंसी पेयर है ना, इसमें दो तरह की करेंसी होती है, एक होती है कोटेड करेंसी, एक होती है बेस करेंसी। अब आप ये देखो कि जब भी मैं बात करूँगा कि आज एक डॉलर की कीमत, एक डॉलर की कीमत आज है 83 रुपीज आईएनआर, राइट। तो आप देखोगे कि कल अगर मैं बात करूँगा तो चेंज क्या होगा, डॉलर तो एक ही रहेगा, यहां पर चेंज होगा तो आईएनआर, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि जो चेंज होने वाली करेंसी है उसको हम कहते हैं कोटेड करेंसी, ठीक है। क्या कहते हैं? कोटेड करेंसी। और जो करेंसी चेंज नहीं होती है उसको कहते हैं बेस करेंसी। तो जब हम किसी करेंसी को ट्रेड कर रहे हैं और जिसमें चेंज हो रहा है तो वो करेंसी आपके लिए क्या हो गई?
और जो करेंसी स्टेबल है वो बेस करेंसी है।
बेस
तो अगर हम आईएनआर को ट्रेड करते हैं इनके अगेंस्ट में, तो ये सारी की सारी बेस करेंसी हो गई ना, और इन इसको कोटेड करेंसी बोलेंगे। आ रहा है समझ में? परफेक्ट।
बट सर अगर क्रॉस
नहीं नहीं, देखो अगर ना आप नॉर्मली करोगे ना तो यूएस डॉलर के साथ ही सबको करोगे, तो यूएस डॉलर तो बेस करेंसी रहेगा।
वो बेस ही रहेगा ये।
हाँ, ये फिर कोटेड हो जाएंगे उस केस में, क्योंकि जो चेंज हो रही है ना, देखो यूएस डॉलर तो कभी चेंज नहीं होगा, वो तो स्टेबल रहेगा, तो चेंज यही वाली होंगी, तो इनको फिर आप ऐसे बोलोगे, ठीक है। और इन दोनों को क्या बोलेंगे? करेंसी पेयर बोलेंगे। तो यहां तक कोई सवाल नहीं है, ठीक है। अब यहां पर हम बात करते हैं कि भाई ये जो मार्केट है इसको आरबीआई जो है ना रेगुलेट करता है। इसका रेगुलेटर कौन है? आरबीआई। अब आरबीआई रेगुलेट करता है और ये जो मार्केट है ना, अब ये जो मार्केट है, करेंसी जो मार्केट है, इसका जो टाइम होता है ये सुबह नौ बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक ये मार्केट चलती है, ठीक है। मंडे टू फ्राइडे ये मार्केट चलती है, ठीक है। अब यहां पर ना आप जब काम करते हो तो जो करेंसी के कॉन्ट्रैक्ट हैं ये दो तरह से ना ट्रेड किए जाते हैं। इसके करेंसी के कॉन्ट्रैक्ट दो तरह से ट्रेड किए जाते हैं, एक तो फ्यूचर्स के तौर पर और दूसरा ऑप्शंस के तौर पर। और इनकी जो एक्सपायरी होती है, फ्यूचर्स की बता रहा हूं मैं, ये लास्ट वर्किंग डे पर होती है, ठीक है। तो जब भी, भी लास्ट वर्किंग डे होगा, लाइक अगर मंडे मान लेते हैं थर्टी, थर्टी का अगर कोई मंथ है और मंडे पड़ रहा है तो उसकी एक्सपायरी तब मानी जाती है, ठीक है। जबकि जो ऑप्शंस होते हैं ये वीकली एक्सपायर होते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है ये। फॉरेक्स एक्चुअली दूसरी चीज है, हाँ नहीं बैन नहीं है, समहाउ बोल सकते हो लीगल नहीं है, बट बैन नहीं है, लोग काम करते हैं, पर करना नहीं है आपको काम, ठीक है, बहुत रिस्की है। तो ये समझ में आ रहा है। अब यहां पर पूछिए कोई डाउट है कि नहीं। वीकली एक्सपायरी होती है, ठीक है, इसकी वीकली एक्सपायरी होती है, पर काम मत करना इसमें, थोड़ा रिस्की रहता है, अच्छे से सीख लेना पहले, है ना, क्योंकि इसमें क्या होता है मार्जिन बहुत कम होता है, दो दो हज़ार का मार्जिन होता है, एंड दो हज़ार का मार्जिन सबको अट्रैक्ट करता है, चलो खरीदते हैं, वहीं पे थोड़ा वो है। वीकली एक्सपायरी होती है इनकी, शायद फ्राइडे को ही होती है। ये ना चेंज करते रहते हैं जितने भी एक्सचेंज होते हैं, ठीक है। तो अभी एक बार चेक कर लेना तुम,
Last working day of the month, options की एक्सपायरी।
करेक्ट, ठीक है। तो यहां पर किसी का कोई सवाल? अब सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि यहां पर जब आप काम करते हो ना, तो Currency Market एक ऐसी मार्केट है जिसको समझना बड़ा मुश्किल है। तो Currency Market कैसे चलती है, देखो यहां पर मान लेते हैं कि अगर आपको लगता है कि हमारा आईएनआर इंडियन रुपीस जो है ना वो स्ट्रांग होने वाला है, राइट, अगर वो स्ट्रांग होने वाला है तो आप क्या करोगे, आप यूएसडी को सेल कर दोगे, यूएसडी को सेल करोगे विच मींस कि आईएनआर स्ट्रांग होने वाला है। और अगर आपको लगता है आईएनआर वीक होने वाला है तो आप क्या करोगे, तो आप यूएसडी को बाय करोगे। ये तो अंडरस्टूड है ना। पर आपको कैसे पता चलेगा कि यूएसडी वीक होने वाला है, कैसे पता चलेगा? न्यूज से पता चलेगा, डेटा से पता चलेगा, टेक्निकल चार्ट से पता चलेगा, ऐसे पता चलेगा ना। तो मैं आपको कुछ फैक्टर्स बता रहा हूं जो करेंसी को डिटरमिन करते हैं, उनकी वैल्यू को डिटरमिन करते हैं। तो अब ये जो फैक्टर्स हैं ना, इनको मैं आपको समझाता हूं कि आप कब Currency Market में किस करेंसी को बाय करेंगे, सेल करेंगे और कौन से वो फैक्टर्स होते हैं जिनको आपने ध्यान में देना है। तो सबसे पहला जो फैक्टर होता है ना, अब ये समझो कि हमारे इंडियन रुपी की जो वैल्यू है कैसे तय की जाती है, यानी डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइस कैसे किया जाता है भाई, डिमांड सप्लाई, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले डिमांड की और सप्लाई की, तो सबसे पहले ये समझो कि अगर डिमांड हाई है, ठीक है, आईएनआर की, और सप्लाई लो है, तो जो इंडियन रुपी है, अब आप लोग बताओ वो वीक होगा या स्ट्रांग होगा? वेरी गुड, वो स्ट्रांग होगा, बिल्कुल सही जवाब। तो हमें टेक्निकली किस पे फोकस करना है कि भाई हमें यह पता चल जाए कि डिमांड हाई कब होने वाली है या किन कारणों की वजह से डिमांड हाई होती है, तो करेंसी की जो वैल्यू है वो तय करने में हमें मदद मिलेगी, है ना, और हम ट्रेंड भी आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो ये जो डिमांड है या सप्लाई है, इसको डिटरमिन करने के लिए हम कुछ सर्टेन फैक्टर्स को स्टडी करते हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टर है वो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट। देखो, जब भी हम किसी चीज को इंपोर्ट करते हैं तो हमें क्या पे करना पड़ता है? डॉलर। तो अगर हम ज्यादा इंपोर्ट करेंगे तो हमारी जो सप्लाई है डॉलर्स की वो कम हो जाएगी, क्योंकि हम बाहर भेज देंगे, राइट, तो डिमांड बढ़ जाएगी। तो जब एक्सपोर्ट हाई होते हैं और इंपोर्ट लो होते हैं तो हमारा जो इंडियन रुपीस है वो हाई होता है, ठीक है, एंड वाइस वर्सा। अगर एक्सपोर्ट ज्यादा होंगे और इंपोर्ट कम होंगे तो हमारा रुपया कमजोर हो जाएगा। देखो, जब हम इंपोर्ट ज्यादा करेंगे तो ज्यादा डॉलर पेमेंट होगी, ज्यादा डॉलर पेमेंट होगी तो हमारी कंट्री से डॉलर का आउटफ्लो हो जाएगा, और आउटफ्लो के चलते हमारे यहां पर जो डॉलर्स हैं वो कम हो जाएंगे, डॉलर में कमी हो जाएगी, तो डॉलर की कमी की वजह से हमारा रुपया कमजोर हो जाएगा। ऐसा ही है। तो सबसे पहला फैक्टर एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो गया। तो आपको इस डेटा को ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई हम सबसे ज्यादा क्या चीज इंपोर्ट करते हैं। तो सबसे ज्यादा हम जो इंपोर्ट करते हैं ना, वेरी गुड, तो वो होता है पेट्रोल, ठीक है, इसे क्रूड भी बोल सकते हो आप। और दूसरा जो होता है वो होता है गोल्ड। ये दो चीजें हमारे जो इंपोर्ट बिल हैं उसमें बहुत मेजर रोल प्ले करती हैं ये। तो अगर मान के चलो इन दोनों में, इन दोनों की कीमत में गिरावट आ जाए, या फिर इनकी कीमतें इंटरनेशनली कम हो जाएं, या फिर हमारे यहां पे इनका इंपोर्ट कम हो जाए, तो चांसेस आर हायर कि हमारी जो करेंसी है वो मजबूत हो जाएगी। सही है ना। अब अगर इनकी कीमतें बढ़ती हैं ना, तो एक नई चीज जन्म लेती है जिसको हम कहते हैं इन्फ्लेशन। देखो महंगाई बढ़ती है अगर क्रूड के दाम बढ़ जाते हैं, करेक्ट है ना? देखो क्रूड के दामों को ना अगर आप एक अच्छा analyst बनना चाहते हैं तो ध्यान रखो ये जो क्रूड है ना इस पे एक अच्छा एनालिसिस अपना हमेशा रखना। अगर आप क्रूड के प्राइजेस को प्रेडिक्ट कर सकते हैं तो यकीन मानिए आप एक अच्छे analyst बन जाएंगे मार्केट में, आपको मार्केट का डायरेक्शन डिटरमिन करने में कोई समस्या नहीं होगी। और सबसे डिफिकल्ट काम क्या होता है, क्रूड के प्राइस को क्या करना, प्रेडिक्ट करना, क्योंकि ये जियोपॉलिटिकल टेंशन से इंपैक्ट होता है, डिमांड सप्लाई से इंपैक्ट होता है, इकोनॉमिक ग्रोथ से इंपैक्ट होता है, तो बहुत सारी चीजों से ये इंपैक्ट होता है। इसीलिए क्रूड की कीमतें जब भी खराब होती हैं, बढ़ जाती हैं, तो जो डेवलप्ड कंट्री होती है ना उनकी इकोनॉमी हिल जाती है। अब आपने देखा रशिया और यूक्रेन का युद्ध हुआ, क्रूड के भाव चल रहे थे आपका सत्तर डॉलर, वहां से सत्तर डॉलर का क्रूड एक सौ पच्चीस डॉलर हो गया। तो पचास परसेंट से ज्यादा की जब एक जंप आ गई क्रूड के भाव में, तो दुनिया में क्या हुआ, इन्फ्लेशन हो गई, जिसकी वजह से सेंट्रल बैंक ने क्या किया, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए। और इंटरेस्ट रेट बढ़ाना हमेशा मार्केट के लिए नेगेटिव होता है, ये आगे पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। तो ये जो क्रूड की कीमतें हैं या पेट्रोल की कीमतें हैं, ये डाउन रहना ही अच्छा रहता है। तो जब भी इन्फ्लेशन बढ़ता है ना तो आपकी परचेजिंग पावर कम हो जाती है। तो जब इन्फ्लेशन बढ़ता है तो आईएनआर वीक हो जाता है। इन्फ्लेशन का बढ़ना मतलब आईएनआर का वीक हो जाना, ठीक है। तो आप क्या देखोगे, इन्फ्लेशन अगर बढ़ रही है तो भी हमारी कंट्री में हमारा रुपया कमजोर हो जाएगा। तो आप यूएस डॉलर खरीद सकते हैं जब इन्फ्लेशन होता है तो। और आपको इस बात का भी जवाब मैं दे दूं, आप देखोगे कि बहुत सारी जो कंट्री हैं डॉलर कब खरीदती हैं, जब इन्फ्लेशन होती है। तो ये रीजन समझ में आ रहा है क्यों डॉलर खरीदती हैं इन्फ्लेशन के टाइम पर, अपनी पोजीशन को हेज करने के लिए, ठीक है। ये किसी किताब में नहीं मिलता है, ये इसे समझोगे तो समझ में आ जाएगा। आ रही बात समझ में? आगे चले। तीसरा जो सबसे बड़ा सोर्स है ना, वो है हमारी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। यानी हमारे यहां पर जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होती हैं, जिसे हम एफडीआई बोलते हैं। देखो एफडीआई क्या होता है, कोई भी कंट्री जब दूसरी कंट्री में मालिकाना हक लेकर अपना कोई भी यूनिट लगाती है, कोई भी प्लांट लगाती है जहां पे वो डायरेक्ट बिजनेस कर रही है, तो उसको बोला जाता है एफडीआई। एग्जाम्पल के तौर पर जो मैकडी है, मैकडी हमारे यहां पर काम करता है, हमारे यहाँ पर मैकडी का एक कॉर्पोरेट ऑफिस भी होगा, मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, या चलिए गूगल का एग्जाम्पल लेते हैं। अब गूगल है, गूगल का आप देखिए कॉर्पोरेट ऑफिस बना रखे हैं, आप देखिए Mumbai में है आपका, Gurgaon में है आपका, ये, ये हैदराबाद में है, बहुत सारी जगह है, बेंगलोर में है। तो ये जो गूगल कंपनी है हमारी इंडियन कंपनी थोड़ी है, पर हमारे India में व्यापार कर रही है। तो जब व्यापार कर रही है तो उसने अपनी एक बिल्डिंग बनाने के लिए क्या किया, बिल्डिंग बनाने के लिए उसने एक ऑफिस लिया, ठीक है, वो ऑफिस को खरीदा, खरीदने के लिए उसने डॉलर्स पेमेंट किया होगा ना, क्योंकि वहां तो रुपया चलता नहीं है, डॉलर चलता है। तो वो जब भी हमारी कंट्री में आएंगे तो हमारी कंट्री में डॉलर लेके आएंगे, पर डॉलर यहां भी नहीं चलता, उसको कन्वर्ट कराएंगे इंडियन रुपीज में। देखो अगर मान लो तुम किसान हो, तुम्हें अपनी लैंड बेचनी है, तो तुम पेमेंट क्या डॉलर में रिसीव करोगे इंडियन रुपीस में रिसीव करोगे ना, तो वो जो कन्वर्जन है सबसे पहले वो कराएंगे। तो जब कन्वर्ट कराएंगे हमारे इंडियन रुपीस को डॉलर से, तो डॉलर की संख्या हमारे यहाँ पे ज्यादा हो जाएगी, तो हमारे यहाँ पे डॉलर ज्यादा आएंगे। तो जब हमारे यहाँ पे डॉलर आएंगे तो क्या होगा, है ना, हमारा आईएनआर स्ट्रांग हो जाएगा। तो जब भी एफडीआई आती है, आपने देखा होगा फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर होते हैं जिसे हम एफपीआई बोलते हैं, ये stock market में इन्वेस्टमेंट करते हैं पोर्टफोलियो बना के, या फिर डेट इंस्ट्रूमेंट में करते हैं, जगह जगह करते हैं। और तीसरा होता है एफआईआई, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर जो डायरेक्ट हमारी मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अब ये तीनों सोर्सेज जब आते हैं ना, तो जब इनका इन्वेस्टमेंट हाई होता है तो डिमांड बढ़ जाती है, किसकी, इंडियन रुपीस की। तो हमारा जो रुपया है, आईएनआर है, वो इस सिनेरियो में क्या हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। तो इसकी वजह से भी मार्केट स्ट्रांग हो जाता है। आ रहा है समझ में? परफेक्ट है। फोर्थ था या फोर्थ है? फोर्थ है। अब देखो यहां पर एक और चीज समझो, जीडीपी डेटा। जितने भी इन्वेस्टर्स हैं जो बाहर से आते हैं, ये बाहर से कब आते हैं? जब दूसरी कंट्री में ग्रोथ होती है। अब ग्रोथ का पैरामीटर क्या माना जाता है? अब आप बोलोगे कि हमारी कंट्री में ग्रोथ हो रही है, तो आपके पास कोई तो डेटा होगा जो बता रहा होगा कि ग्रोथ हो रही है। तो मेजर डेटा क्या होता है ग्रोथ का? जीडीपी। तो अगर जीडीपी इंक्रीज हो रहा है तो उसका मतलब है हमारी कंट्री में ग्रोथ हो रही है। और जब किसी कंट्री में ग्रोथ होती है ना, तो क्या होता है पता है? बाहर से लोग आते हैं हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। अब तुम देखो चाइना का जीडीपी नीचे जा रहा है, India का जीडीपी ऊपर जा रहा है, तो दुनिया की इन्वेस्टमेंट कहाँ आ रही है? India में आ रही है। तो जब India में इन्वेस्टमेंट आएगी तो किस बेसिस पर आएगी? ग्रोथ के बेसिस पर आएगी। और वो ग्रोथ कब होगी? जब जीडीपी स्ट्रांग होगा। तो जब भी जीडीपी डेटा स्ट्रांग होता है, बढ़ता है, तो कंट्री में क्या होता है? डॉलर आता है, जिसकी वजह से आईएनआर स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर एक इससे कोरिलेटेड चीज है और वो है stock market परफॉर्मेंस। अब देखो stock market की परफॉर्मेंस डिपेंड करती है फ्लोज पे, कैपिटल फ्लो पे, कितना पैसा हमारे मार्केट में आता है। तो अगर हमारी stock market में परफॉर्मेंस हाई है, stock market में अगर मान लेते हैं कि यहां पर जो हमारा आईएनआर है वो स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है, यानी stock market अगर अच्छा कर रहा है तो आईएनआर भी स्ट्रांग हो जाएगा, ध्यान रखना, क्योंकि यहां पर जो फॉरेन फ्लोज हैं वो आ जाएंगे, ठीक है। आ रही है मेरी बात समझ में? और जो एनआरआईज होते हैं ना, वो रेमिटेंस भेजते हैं, भेजते हैं ना, वो भी एक सोर्स है। तो एनआरआई रेमिटेंस जब बढ़ जाता है तो इसे एनआरआई फ्लो बोल देते हैं। तो जब बढ़ बढ़ जाता है तो भी हमारा रुपया स्ट्रांग हो जाता है। आपका ना कोई भाई बहन बाहर नौकरी कर रहा है और घर पे पैसे भेज रहा है, ठीक है, डॉलर में भेजेगा वो, तो उसे रेमिटेंस बोलते हैं। तो ये समझ में आ रहा है सबको? तो ये मेजर छह सोर्सेज हैं जिसकी वजह से आपको करेंसी में क्या दिखेगा, मूवमेंट दिखेगी, ठीक है। तो इन छह के छह तरीकों को अपनाकर आप देख सकते हो। अब मैं एक बार इसके कॉन्ट्रैक्ट आपको दिखाना चाहूंगा, ठीक है। तो मैं इसके कॉन्ट्रैक्ट दिखा देता हूं आपको। अब यहां पर आप देख रहे हो यहां पर क्या है, यहां पर ये वेबसाइट है, ठीक है। अब यहां पर आप देखो कि करेंसी लिखा हुआ है, तो मैं करेंसी पर जाता हूं एंड करेंसी पर यहां पर ना आपको नजर आएगा कि भाई ये जो करेंसी है, ठीक है, ये ट्रेड होती है।
ये ट्रेड होती है।
अब यहां पर आप देखो जनवरी का कॉन्ट्रैक्ट है यूरो आईएनआर का, एंड यहां पर इसका जो लॉट साइज है स्टैंडर्ड होता है सबका थाउजेंड यूनिट्स का, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हो लॉट साइज कितना है, थाउजेंड का है। अब यहां पर आप देख रहे हो कि नाइंटी वन रुपीज का प्राइस है, यानी यूरो आज इंडियन रुपीज के अगेंस्ट में कितने पर ट्रेड हो रहा है, नाइंटी वन रुपीज पर। और यहां पर देखिए जो मार्जिन आपको फ्यूचर के लिए पे करना पड़ेगा वो क्या है, two thousand eight hundred seventy six का, यानी अप्रोक्स थ्री थाउजेंड का मार्जिन पे करना पड़ेगा टू बाय वन लॉट। और वन लॉट अगर आप बाय करते हैं तो क्वांटिटी कितनी आएगी, हजार की। और ये स्टैंडर्ड होता है। देखिए अब यहाँ पे जेपीवाई देखिए, अगर जापानीज येन आप खरीदते हैं और आईएनआर के अगेंस्ट में खरीदते हैं तो एक जापानीज येन कितने का आता है, फिफ्टी एट रुपीज का। और यहां पर जो मार्जिन पे करेंगे आप कितना करेंगे, दो हजार पांच सौ चालीस, यानी अप्रॉक्स ढाई हजार का मार्जिन जो है ये पे करना पड़ेगा आपको। अगर आप यूएसडी आईएनआर खरीदते हैं तो लॉट साइज सेम रहेगा थाउजेंड यूनिट्स का, और यहां पर एटी थ्री रुपीज जो है वो आज का प्राइस चल रहा है, और यहां पर जो मार्जिन पे करेंगे वो करेंगे दो हजार का। अब यहां पर आप देखोगे जो ग्रेट ब्रिटेन पाउंड चल रहा है वो चल रहा है एक सौ पांच रुपए का, लॉट साइज सेम है हजार का, और इसे खरीदने के लिए आपको तीन हजार चार सौ उनतालीस रुपए पे करने पड़ेंगे, यानी अप्रॉक्स साढ़े तीन हजार रुपए, ठीक है। आ रहा है समझ में? अब एक और चीज देखिए, एक और चीज देखिए, एक और चीज देखिए, यहां पर फरवरी का कॉन्ट्रैक्ट भी अवेलेबल है, और अगर आप थोड़ा सा और देखेंगे ना तो यहां पर अगर मैं आगे जाऊंगा तो मार्च का कॉन्ट्रैक्ट भी अवेलेबल होगा।
तो सेल करना है।
तो तीन कॉन्ट्रैक्ट ना अवेलेबल होते हैं फ्यूचर्स में हमेशा। तो जो करंट कॉन्ट्रैक्ट होता है जनवरी का, जैसे मंथ चल रहा है जनवरी, तो जनवरी वाले कॉन्ट्रैक्ट को हम बोलते हैं करंट कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। फरवरी वाले कॉन्ट्रैक्ट को बोलते हैं नियर कॉन्ट्रैक्ट, और मार्च वाले कॉन्ट्रैक्ट को बोलते हैं फार कॉन्ट्रैक्ट। तो जब भी फ्यूचर में आप तीन कॉन्ट्रैक्ट को ट्रेड होते हुए देखते हैं तो आप इस तरह से नाम देते हैं उन्हें, ठीक है। जो करंट कॉन्ट्रैक्ट है उसको करंट कॉन्ट्रैक्ट, अगले महीने के कॉन्ट्रैक्ट को नियर कॉन्ट्रैक्ट, और उसके नियर उसके नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट को फार कॉन्ट्रैक्ट। आ रही है बात समझ में? और ये केवल फ्यूचर में होता है, ऑप्शंस में ऐसा नहीं बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑप्शंस में क्या होता है, इतनी दूर के trading आप करते ही नहीं हो, करंट में ही ट्रेड करते हो, है ना, या नेक्स्ट मंथ में ट्रेड कर ले। अब यहां पर समझ में आ रहा है सबको? अब यहां पर एक चीज और देखते हैं हम कि यहां पर वो कौन से लोग हैं जो यहां पर काम करते हैं। तो देखो ये तो बड़ा अंडरस्टूड है, जो हमने पढ़ा था वही सारे के सारे मेजर लोग हैं जो यहां पर काम करते हैं। तो यहां पर देखो कौन लोग हैं जो काम करते हैं। यहां पर एक ट्रेडर भी पोजीशन बनाता है, एक इन्वेस्टर है वो भी पोजीशन बना लेता है, पर यहां पर मेजरली ना पता है कौन लोग काम करते हैं, जो इंपोर्टर और एक्सपोर्टर होते हैं। ये मेजर लोग होते हैं जो यहां पर काम करते हैं, क्योंकि इनको तो हेज करना पड़ता है ना, अपनी पोजीशन को हेज करना पड़ता है, इसलिए ये लोग काम करते हैं, ठीक है।
और कुछ कंपनीज होती हैं वो भी यहाँ पर काम करती हैं, जैसे आईटी कंपनी हो गई, हेज करती है ना अपनी पोजीशन को, तो आईटी कंपनीज भी यहाँ पर, आईटी कंपनी हो गई, फार्मा कंपनी हो गई, या ऐसी कंपनियां जिनका बिजनेस आईएनआर से इंपैक्ट हो रहा है, वो काम करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आईटी एंड फार्मा कंपनी मैं एक एग्जांपल के लिए लिख रहा हूं, बाकी मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। और इस तरह से जो बैंक्स होते हैं ना, बैंक्स भी यहाँ पर काम करते हैं। क्यों काम करते हैं बैंक पता है? आरबीआई बोलता है। तो आरबीआई क्या बोलता है? आरबीआई जब हमारी करेंसी वीक होने वाली होती है तो बैंकों को बोलता है कि भाई खरीदो डॉलर, डॉलर बैंक खरीदेगा तो क्या होगा, ठीक है। और आरबीआई भी एक बैंक ही है सेंट्रल, तो आरबीआई भी ये जो Currency Market है इसमें पूरा इंपैक्ट रखता है अपना। अब जब ना आप इस कॉन्ट्रैक्ट में काम करते हो तो सेटलमेंट की बात आती है कि भाई जब आप लॉस प्रॉफिट को सेटल करोगे, है ना, तो जो सेटलमेंट होता है ना Currency Market में, तो वो होता है आईएनआर में। किसमें होता है? इंडियन रुपीस में। आपको डॉलर के बदले में डॉलर नहीं मिलेगा, आपका पैसा जो मिलेगा आपको किसमें मिलेगा? आईएनआर में मिलेगा, ठीक है। सो अब ये Currency Market इतना था। अब यहां पर कोई सवाल है आप पूछ सकते
सर जो भी आपने चार्ट दिखाया था इसमें जो जो हम मार्जिन पे कर रहे थे वो तो हम बाय करते हुए करेंगे ना?
हैं। सेल करते हुए भी करोगे?
सेल करते टाइम भी मार्जिन देना पड़ेगा।
देखो फ्यूचर में जब भी आप काम करोगे तो सेम मार्जिन बाय के लिए, सेम मार्जिन सेल के लिए यूज होता है, ठीक है।
अच्छा सर।
पर जब आप ऑप्शंस में काम करते हो तो आप प्रीमियम ही देते हो, और प्रीमियम तो आपको पता है कितना होता है, ठीक है, इस तरह से। और बताओ क्लियर है सर? उसका कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू भी कम है, ठीक है ना, इसलिए मार्जिन भी कम है। कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू बहुत छोटी छोटी सी है। अब जैसे कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू समझ लेते हैं तो देखो अगर हम बात करें एक हज़ार डॉलर कितने रुपए के आएंगे आज? एटी थ्री थाउजेंड के। तो एटी थ्री थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट है, तो उसमें आपसे मार्जिन लिया जा रहा है तीन हज़ार रुपये, तो मेरे हिसाब से ठीक है, कम नहीं है, है ना। पर यहाँ पे मार्जिन बहुत कम है। टेक्निकली अगर तुम एटी थ्री थाउजेंड का थ्री, थ्री, एटी थ्री थाउजेंड का परसेंटेज निकालोगे कि कितना थ्री थाउजेंड में हमने पे किया, तो फिर कितना आएगा? पाँच परसेंट के आसपास आएगा ना। तो पाँच परसेंट सोचो आप सिर्फ मार्जिन दे रहे हो, तो मार्जिन बहुत कम है, इसलिए टेम्पटेशन आता है और हम बड़ी क्वांटिटी ले लेते हैं, तो वो नहीं लेना, उससे थोड़ा बच। क्लियर है ना? आगे चले, आज खत्म कर देंगे हम बेसिक वाला।
सर ये मार्जिन हम किसको पे करेंगे ये जो आप बता रहे हो थ्री थाउजेंड जो होगा।
मार्जिन किसको पे करोगे? जो सेल कर रहा है। देखो
जी।
बायर सेलर के बीच में ही सारे ट्रेड हो रहे हैं, ठीक है। तो आपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को ट्रेड किया, मान लेते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आपने ट्रेड किया, तो बायर, बायर क्या करेगा?
जी।
बायर और सेलर पहले तो दोनों ही मार्जिन पे करेंगे, और मार्जिन पे किसको करेंगे? एक दूसरे को नहीं करेंगे, एक्सचेंज को करेंगे।
ठीक है, ये मार्जिन पे करेंगे एक्सचेंज को। और फिर एक्सचेंज जो है, जैसे मैंने बताया था ना क्लियरिंग कॉर्पोरेशन होता है, ये सारी के सारे एक्सचेंज जो है, फिर एक्सचेंज की जो एंटिटीज हैं या अथॉरिटीज हैं वो फिर सेटलमेंट करेंगी, ठीक है। तो ये दोनों जब बाय सेल करेंगे तो इसके लिए पे करेंगे मार्जिन। देखो नॉर्मली तो एक्सचेंज पर ट्रेड हो रहा है ना, अब बताता हूं उसके बारे में बताता हूं। तो अब करेंसी का जो एक्सचेंज होता है, मान लो करेंसी के लिए जो हम एक्सचेंज यूज करते हैं, तो दो तरह के एक्सचेंज होते हैं जो मेजर एक्सचेंज है। पहले तो एनएससी जिसपे हम ट्रेड भी कर रहे हैं इक्विटी को, और दूसरा एमसीएक्स जिसपे कमोडिटी भी ट्रेड होते हैं। तो ये दोनों एक्सचेंजेस हैं जहां पे आप काम कर सकते हो, ठीक है। और टाइमिंग मैं बता चुका हूं एग्जैक्टली, आप कोई भी ट्रेड करोगे उसके लिए आपका डीमैट होना मैंडेटरी है, ठीक है। ये एक्सचेंज का नाम है मल्टीपल कमोडिटी एक्सचेंज, ठीक है, अभी पढ़ेंगे इसके बारे में। तो ये एक्सचेंज है जहां पर आप काम कर सकते हो। टाइमिंग मैं बता चुका हूं, सुबह नौ बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक। आप कोई भी डाउट है तो आप
सर ये मार्जिन पहले पे करना पड़ता है एक्सचेंज परचेज करने से पहले या बीच में ही कट जाएगा ये?
जब भी आप नहीं नहीं जब भी आप कोई पोजीशन बनाते हैं तो बनाने से पहले आपको पैसा पे करना पड़ता है,
मार्जिन पहले पे करना पड़ेगा।
तभी आप पोजीशन बना पाएंगे, नहीं तो पोजीशन नहीं बना पाएंगे।
ओके सर।
जैसे अगर आप शोरूम में जाएं और शोरूम में जाकर आप एक शर्ट खरीदें, तो उसको बोलें कि भाई मैं आपको ना, मैं शर्ट पहन लूं उसके बाद आपको दे दूंगा पैसे, तो शोरूम वाला शर्ट देगा आपको। तो यहाँ पर कैसे दे देगा? यहाँ पर आप अगर कुछ खरीद रहे हो तो पैसा पहला देना पड़ेगा ना, तो इसीलिए पैसे पहले ले लेता है एक्सचेंज। अच्छा, बाद में क्या होगा, मान लो कि अगर छोटी सी एक चीज समझो, मान लो कि मैंने बिना पैसे लिए ना, मैं एक्सचेंज हूं, मैंने बिना पैसे लिए ना इन दोनों को ट्रेड करने दिया। अब एक बंदे का नुकसान होगा तभी दूसरे का फायदा होगा, यानी ये तो निश्चित है किसी एक का घाटा होगा। तो अब घाटे वाला इंसान बैक ऑफ कर गया, जी मैं तो नहीं देता, मैं तो मजाक मजाक खेल रहा था, भाई क्या कर लोगे? तो गारंटीड सेटलमेंट के लिए मुझे पहले पैसे लेने पड़ेंगे भाई, तो इसीलिए पहले पैसे एक्सचेंज ले लेता है। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है? आगे चल सकते हैं।
मेरा नाम है अतुल। मैं एक नामी होटल में मैनेजर के तौर पर जॉब करता था। मार्च 2020 में लॉकडाउन के दौरान मेरी जॉब चली गई। उसके बाद मुझे घर चलाने और बच्चों के भविष्य की चिंता होने लगी। फिर मैंने share market के फील्ड में ऑनलाइन कुछ करने का प्लान किया, लेकिन मुझे share market का एबीसीडी भी नहीं आता था। फिर मैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म को खोजने लगा जो मुझे घर बैठे सही और सरल भाषा में share market में trading करना सिखा सके। तभी मुझे मिला NIFM का ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म www.onlinenifm.com। NIFM के ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर बहुत से ऐसे कोर्स थे जिनसे मैं अपने stock market में इन्वेस्टमेंट और trading के सपनों को पूरा कर सकता था, जैसे कि stock market trading beginners course, NIFM certified smart investor course, advance level smart investor course, technical analysis course, fundamental analysis course, options trading strategies, research analyst certificate course, diploma in financial market course और ना जाने ऐसे बहुत से कोर्स उपलब्ध हैं। फिर मैंने www.onlinenifm.com की साइट पर जाकर NIFM का NIFM certified smart investor course को ऑनलाइन परचेज किया, जिसको सीखने के बाद मैंने जाना कि share market से पैसा कमाना कितना आसान है। बस आपको एक सही प्लेटफॉर्म की जरूरत है, जो है www.onlinenifm.com। NIFM के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की वजह से मैंने लॉकडाउन के दौरान share market से अच्छी इनकम भी जनरेट की। थैंक्स NIFM, जिसकी वजह से आज मैं एक होटल मैनेजर से प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाया। कॉल 8588868475 और विजिट www.onlinenifm.com।